अपने आदमी परिवार का जय मसीह का, मम्मा जी का जय मसीह का, यीशु मसीह का धन्यवाद करता हूँ। मैं अपने जीवन की बहुत बड़ी गवाही देने जाता हूँ। मेरा नाम सूर्यपाल है। मैं पंचकुला उन्नीस सेक्टर का रहने वाला हूँ। पंद्रह साल से हार्निया की बीमारी थी। उस बीमारी से मैं बहुत परेशान था। इतना दर्द होती थी कि मैं गिर जाता था, बेहोश हो जाता था। दर्द के मारे पीड़ित बहुत तड़पता था, बहुत रोता था। ऐसा लगता था कि आज मेरा प्राण निकल जाएगा। बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता था। उसके बाद में मैं फिर दवा गोली ले लेता था तो थोड़ा आराम हो जाता था। उसके बाद में धीरे धीरे करते करते पंद्रह साल से ऐसे मैं दवा खा खा करके परेशान हो रखा था। मेरे समझ में नहीं आता था मैं क्या करूँ। तो मैंने फिर अल्ट्रासाउंड एक्सरा कराए, उनमें उन्होंने बोला कि आपका हर्निया ज़्यादा बढ़ गया है और गांठ ज़्यादा बड़ी हो गई है, इसका ऑपरेशन होगा, ये दवाइयों से कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपको ऑपरेशन ही कराना पड़ेगा। तो मेरे पास इतना पैसे नहीं था, जहाँ कहीं जाते थे चालीस से पचास हज़ार रुपये, कहीं साठ हज़ार रुपये मांगते थे ऑपरेशन का। मेरे पास इतना पैसे नहीं था ताकि मैं ऑपरेशन करा सकता। तो मैं दवा ही खा खा करके पंद्रह सालों से ऐसे आराम हो जाता था। दो महीने तीन महीने आराम रहता था, फिर वही दर्द होने लगता था, फिर परेशान रहता था। मैं ऐसा जो होता कि मैं मर जाऊं, कभी-कभी इतना गुस्सा आता कि फांसी लगा लूं, मर जाऊं, इतना काफ़ी दर्द होने लगता था। पेट और पूरे शरीर जितना नस थी वो सारी सूज जाती थी। परेशानी के वजह से मैं काम भी नहीं कर सकता था कि मैं कहीं काम करता जा कर के, इतनी दर्द होने लगता था तो मैं काम भी नहीं कर सकता था। किसी से पैसे भी उधार लेने के लिए सोचा कि कहीं ऑपरेशन करा लूँ, लेकिन कहीं से कोई जुगाड़ ना पैसे बना। उसके बाद में बेटी के पास किसी का फ़ोन आया अंकल का काम करने के लिए, तो बेटी ने बताया कि मेरे घर पर इस समय कोई है नहीं, पापा है नहीं, वो गए हैं बाहर दवा लेने के लिए। तो उन्होंने बोला उनको क्या हुआ है, तो बोली कि उनको हर्निया का बीमारी है। वो अंकल ने बोला कि मेरे पास उनको भेज देना। तो उसके बाद मैं दूसरे दिन उनके पास गया, मैं और मेरी वाइफ दोनों लोग गए। तो उन्होंने मुझसे पूछा, मैंने उनको बताया सारा कि ऐसी ऐसी बात है, इतने साल से मेरी परेशानी है, मैंने बहुत इलाज कराया और पैसे बहुत मांग रहे हैं ऑपरेशन कराने के लिए, तो मेरे पास पैसे नहीं हैं। तो उन्होंने बोला कि कोई बात नहीं, आप चिंता ना करो, मैं आपका ऑपरेशन करा देंगे। उन्होंने फिर बत्तीस सेक्टर चंडीगढ़ हॉस्पिटल में मेरे भेजा अपने ड्राइवर के साथ गाड़ी में, और मैं वहाँ गया। वहाँ पर यहाँ इतनी भीड़ थी तो उन्होंने पहले फ़ोन कर दिया, उन्होंने डॉक्टर ने मुझे पहले ही बुला लिया। मैं अंदर गया, उन्होंने चेक किया तो उन्होंने बोला आपका ऑपरेशन होगा, आपका हर्निया है। तो फिर उन्होंने सारा ट्रीटमेंट लिखा कि ये सारे आपको कराने पड़ेंगे, उसी के बाद आपका ऑपरेशन होगा। मैं फिर गया, सारे जितने थे एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, सारे खून टेस्ट, ब्लड टेस्ट, जितना जो कुछ था, तीन चार टेस्ट पाँच लिखे थे, सारे एक दिन में उनके द्वारा हो गया। देखा, रिपोर्ट देखा दूसरे दिन, फिर उन्होंने लिख दिया। छः तारीख को मुझे उन्होंने बताया था और आठ तारीख को उन्होंने डेट दे दिया मेरा ऑपरेशन करने के लिए। मैं आठ तारीख को वहाँ पर यहाँ एडमिट हुआ और मेरा नौ तारीख को मेरा ऑपरेशन हुआ। और ऑपरेशन होने के बाद तीन दिन उन्होंने रखा मेरे को। मेरे पास जो पैसे नहीं था, फ्री में मेरा इलाज हो गया। परंतु इलाज होने के बाद भी बावजूद मेरे वो दर्द होती रही। मैंने डॉक्टर के पास गया, फिर एक दो बार बोले ठीक हो जाएगा, कोई नहीं, ये दवा खाओ ठीक हो जाएगा। उस दवा को मैं लेता रहा, लेकिन परंतु वो दर्द बंद नहीं होती थी। मैं बहुत पीड़ित था। उसके बाद में फिर मैं काम नहीं कर सकता भारी, तो मेरा अब ये खर्चा मेरा कैसे चलेगा जब मेरे से कोई काम नहीं हो रहा है। धीरे धीरे करके मेरी वाइफ जो थी वो घरों में काम कर कर के खर्चा धीरे धीरे घर का चलने लगा। धीरे धीरे जो था, जो पैसे मिलता था उसी से मेरा खर्चा चलता था, गुजारा, बच्चे मेरे पढ़ रहे थे। इस चलते मैं परेशान तो बहुत था, क्या करूं, मैं काम नहीं कर सकता था, लेकिन कहीं काम करने लायक था ही नहीं कि जो मैं काम करता। दर्द के बारे में परेशान था। ऑपरेशन होने के बाद भी मैं, उसके बाद में मैं चर्च से, के चर्च से मैं जुड़ा हुआ था। यहाँ पर यहाँ इक्कीस दिन की फास्टिंग प्रेयर रखी गई और यहाँ पर चर्च में काम चल रहा था। कहा प्रभु जी जी मुझे इस दर्द से मुझे आज़ाद करो, मैं आपके भवन में सेवा करूँगा करके। प्रभु जी के भवन में आया, एक महीना सेवा किया और फास्टिंग प्रेयर में रहा। जो मैं एक ईंट नहीं उठा सकता था, इतनी दर्द था, उसके चलते मैं यहाँ पर सीमेंट की बोरियाँ भी उठाई, रेता बजरी भी उठाया और भारी भारी सामान उठा उठा करके मैंने काम किया। और जितना मेरा दर्द था, मुझे दर्द से मैं आज़ाद हूँ। मेरे अब कोई दर्द नहीं, अब मैं भारी से भारी सामान उठा लेता हूँ। सेवा से मैं पूरा आज़ाद हूँ। मैं हर दर्द से, हर तकलीफ़ से मैं आज मैं मम्मा का धन्यवाद करता हूँ जो उनकी प्रेयर करती थी कि आपकी जो दर्दें हैं, गांठें हैं, जो जहाँ कहीं दर्द है वहाँ पर आप हाथ रखो अपना, वो दर्द जा रही। मैं उस चीज़ को रिसीव करता था, अपने लिए हाथ रखता था और मेरे लगा कि मेरे शरीर से कुछ निकल कर के जा रहा है। पूरी रीति से मैं उस दर्द से आज़ाद हूँ। पंद्रह साल से दर्द होती थी, ऑपरेशन कराने के बावजूद भी दर्द होती थी, आज उस चीज़ से मैं आज़ाद हूँ।
पीड़ा थी जिससे मैं सोचता था मैं कभी चंगा नहीं हो सकता हूँ। आज मैं एक साल से पूरी रीति से मैं चंगा हूँ और फ्री हूँ, कोई मुझे दर्द नहीं, कोई भी परेशानी नहीं। मैं भारी से भारी अब सामान उठा लेता हूँ। मैं इस गवाही के लिए प्रभु यीशु मसीह जी का धन्यवाद करता हूँ और अपने आत्मिक परिवार का धन्यवाद करता हूँ, पास्टर मम्मा जी का धन्यवाद करता हूँ, पास्टर मम्मा जी का धन्यवाद करता हूँ, जिनकी प्रार्थना से मैं पंद्रह साल की वो बीमारी से, दर्द से मैं आज आज़ाद हूँ। कोई भी दर्द पीड़ा नहीं, अब मैं फ्री हूँ और सभी भाई बहनों को।